क्या आप भी गुड़ की चाय बनाते हैं और वो फट जाती है? तो चलिए आज मैं आपके साथ एकदम सिंपल सा एक सीक्रेट तरीका शेयर करूँगी जिससे कि आपकी गुड़ की चाय कभी भी नहीं फटेगी। तो यहाँ पे क्या करना है, एक चौथाई कप मैंने एक बर्तन में पानी ले लिया है। आप क्या करेंगे, दो छोटा चम्मच के करीब मैंने गुड़ लिया है। तो गुड़ आप जैसे मीठी चाय पीते हैं ना, उस हिसाब से ले लीजिएगा। मैंने अगर इसको पीस के लेंगे ना तो दो छोटा चम्मच होगा। तो यहाँ पे मैंने अपने टेस्ट के हिसाब से लिया है। अब इसमें अदरक कुटी हुई डालेंगे, दो मैंने हरी इलायची कूट के लिया है। अब एक छोटा चम्मच चाय की पत्ती डालेंगे। अब इन सारी चीज़ों को डालने के बाद आपको इसको क्या करना है, कवर कर देना है धीमी आंच करके, ताकि अच्छे से पक जाए, इसका जो फ्लेवर है इसके अंदर ही रह जाए। अब यहाँ पे जब तक गुड़ अच्छे से पक नहीं जाता, अदरक का इसका जो फ्लेवर नहीं आ जाता, तब तक इसको हमें पकाना है। अब यहाँ पे हमें यही सीक्रेट तरीका आपका है, इसी टाइम पे जो है चाय ना फट जाती है। तो यहाँ पे क्या करना है, दूध को आपको उबाल के लेना है और तुरंत डालने के बाद जैसे कि हल्का सा इसमें उबाला है ना, तुरंत गैस का फ्लेम ऑफ करके आपको छान लेना है। अगर आप थोड़ी देर के लिए भी रुकेंगे ना, इसको उबालते रहेंगे ना, तो चाय आपकी उसी टाइम पे फट जाती है। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही बढ़िया सी कलर भी चाय में हमारी आई है, बहुत ही टेस्टी सी चाय बन के तैयार हुई है। तो मैंने इसे मिट्टी के कुल्हड़ में इसे निकाला है, जिससे बहुत अच्छी लगती है, इससे सौंधी सौंधी से एक खुशबू भी आती है और ये बहुत ही मज़े की चाय लगती है। ठंड में इसे आप भी बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। इस तरह से अगर बनाएंगे तो कभी भी नहीं फटेगी। तो आई होप कि आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा।